में जो है भारतीय संविधान के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे। कुछ नहीं, यानी कि हम 20 क्वेश्चन इसमें आपको बताएंगे। अगर जो आपको क्वेश्चन आता है तो कमेंट में बता सकते हैं, हम आपका कमेंट को देखेंगे और कि आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ ये, ये भी आखिरी में बता सकते हैं। और ये हम देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये हमारा दिया है, ये भारतीय संविधान में संशोधन होता है, तो यानी कि जो आर्टिकल आपको बताना है कि संविधान संशोधन के द्वारा जो है किया जाता है संविधान को संशोधन, तो ये आपका सी आंसर आपका राइट हो जाएगा। 368 के अनुसार जो है संविधान में कोई भी चीज़ें मतलब संशोधन किया जाता है, कोई भी चीज़ें ऐड किया जाता है तो ये 368 के अनुसार किया जाता है इसके और ये कहाँ से मतलब किस देश से लिया गया, तो ये दक्षिण अफ्रीका से लिया गया। संविधान संशोधन जो है दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं। तो नेक्स्ट ये आपका दिया है संविधान संशोधन कितनी प्रकार से किया जा सकता है। तो ये जो है संविधान को जो है संशोधन जो है कितने प्रकार से किया जा सकता है, तो ये आपका चार ऑप्शन है। अगर जो आपको पता है तो कमेंट में जो बता सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। तो ये आपका जो है बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तीन प्रकार से जो संविधान को संशोधन किया जा सकता है। और ये हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, पहला भारत के संविधान में पहली बार संशोधन कब किया गया था। तो ये जो पूछा गया है कि पहली बार जो है भारत के संविधान में संशोधन कब किया गया था, तो ये किया गया था 1951 में किया गया था। तो 1951 में किया गया था पहली बार। और किस आर्टिकल को जोड़ा गया था, तो नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। और उसमें ये भूमि सुधार के बारे में उसमें बताया गया था नौवीं अनुसूची में, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। और ये हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपका दिया है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्द कब जोड़े गए थे। तो आपको बताना है ये जो प्रस्तावना में जो है समाजवादी धर्म धर्मनिरपेक्ष शब्द कब जोड़े गए थे। तो ये आपका जो है सी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है प्रस्तावना में जो है तीन शब्दों को जोड़ा जोड़ा गया था, समाजवाद और ये पंथनिरपेक्ष और अखंडता को भी जोड़ा गया था। समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता को जोड़ा गया था, तीन शब्दों को जोड़ा गया था। और ये जो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, तो ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को कोई मामला मंत्रिपरिषद के द्वारा जो पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया है। तो ये किस मतलब संशोधन में ऐसा किया गया है, तो ये आपका जो है चौवालीसवां संविधान संशोधन में ये कहा गया है राष्ट्रपति जो है कैबिनेट के पास जो एक बार जो पुनर्विचार करने के लिए जो भेज सकते हैं, और ये चौवालीसवां संविधान संशोधन में मतलब ऐसा कहा गया है। और बयालीसवां संविधान संशोधन में ये किया गया था कि राष्ट्रपति को जो बाध्य कर दिया गया था मतलब सलाह मानने के लिए, वे जो है एक बार मतलब एक बार भी, भी मतलब पुनर्विचार के लिए जो है नहीं भेज सकते थे कैबिनेट के पास, उनको साइन करना ही पड़ता था। पर ये जो चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो ऐसा किया गया, एक बार जो है वो कैबिनेट के पास जो है पुनर्विचार करने के लिए भेज सकते हैं। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष किया गया है? तो छः वर्ष से जो है घटाकर पाँच वर्ष किया गया, तो ये किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया है? तो ये जो आपका चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो ऐसा किया गया है। पहले कार्यकाल तो पाँच वर्ष का था, आ, तो ये जो है बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो इसे छः वर्ष कर दिया गया था। फिर जो है वापस जो है चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है इसे जो छः वर्ष से फिर से पाँच वर्ष कर दिया गया। और इसमें जो है चौवालीसवां संविधान संशोधन में जो है ये कोरम व्यवस्था को जो है ये बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो खत्म कर दिया गया था कोरम व्यवस्था को। कोरम व्यवस्था मतलब ये होता है एक बटे दस, ये कोरम व्यवस्था होता है। और इसको जो चौवालीसवां संविधान संशोधन में जो फिर से जो है लागू कर दिया गया था। और चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो संपत्ति के अधिकार को हटाकर जो है तीन सौ ए में कर दिया गया था, तीन सौ ई में कर दिया गया था ये जो है चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं। तो नेक्स्ट आपका दिया है, संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई थी? तो ये जो है इसमें पूछा गया मतलब किस संविधान संशोधन के द्वारा 21 वर्ष से जो 18 वर्ष आयु घटाकर कर दी गई थी मतदान के लिए मतलब। तो ये जो है आपका जो है सिक्सटी वन संविधान संशोधन के द्वारा जो ऐसा किया गया था कि 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष मतदान मतलब डालने की आयु कर दिया गया था। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं। तो नेक्स्ट आपका दिया है सेवेंटी फोरवां संविधान संशोधन का संबंध निम्नलिखित में से किस संस्था से है? तो सेवेंटी फोरवां संविधान संशोधन का संबंध जो है निम्नलिखित में से किस संस्था से है? तो ये आपको बताना है। तो ये आपका सी आंसर आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, नगर पालिका से संबंधित है। तो सेवेंटी फोरवां संविधान संशोधन जो है ये जो है 1992 में हुआ था और ये जो है नगर पालिका से संबंधित है। और यही आपका सेवेंटी थ्रीवां संविधान संशोधन पूछे तो ये जो है ग्राम पंचायत से संबंधित है। तो यानी जो है ग्यारहवां आर्टिकल को ये जोड़ा गया था। और ये जो है फोर सेवेंटी फोरवां संविधान संशोधन में जो है ये बारहवां आर्टिकल को जोड़ा गया था। तो ये नगर पालिका से संबंधित है। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं।
तो नेक्स्ट है आपका दिया है, भारत के चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा निम्नलिखित में से किस अधिकार को मौलिक अधिकारों की श्रेणी से हटाया गया है? तो ये तो हमने बताया कि ये बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। संपत्ति के अधिकार को जो हटाया गया है और 300 ए में उसको कर दिया गया है। और ये हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए नागरिकों की मौलिक कर्तव्य से संबंधित है, किस संविधान संशोधन में इसे लाया गया है? तो इसे जो है किस संविधान संशोधन के द्वारा जो है लाया गया है? तो ये जो है बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है इक्यावन ए को जो है नागरिक मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। तो मौलिक कर्तव्य जो है पूरा कितना है? तो ग्यारह जो है मौलिक कर्तव्य है। और छियालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है ग्यारहवां को जोड़ा गया था और बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है दस को जोड़ा गया था। तो बयालीसवां संविधान के संशोधन के द्वारा दस जोड़ा गया था मौलिक कर्तव्य को और छियालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो ग्यारहवां जोड़ा गया था। तो यानी कि टोटल आपका जो मौलिक कर्तव्य कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं। तो नेक्स्ट ये आपका दिया है, तो ये आपका क्वेश्चन दिया है मैथ का, एक पहिए की त्रिज्या चौदह सेमी है और ये जो है पंद्रह चक्रों में पहिया कितनी दूरी ये जो है सेमी में तय करेगी। तो ये आपका पूछ, पूछा गया है इस क्वेश्चन में। तो ये जो है आपका जो है इसका सूत्र है टू पाई और ये आर, तो इस पे वैल्यू को आप रखेंगे तो इसका आंसर जो आ जाएगा। तो ये जो है टू यहाँ पर लिखेंगे, फिर यहाँ पर पाई का मान जो बाईस बटे सात होता है तो ये हो जाएगा। और यहाँ पर जो है त्रिज्या आपका दिया चौदह दिया है, तो यहाँ पर आप चौदह को लिख देंगे और फिर जाके इसको काटेंगे सेवन के टेबल से जो है, तो ये टू बार में कट जाएगा। इसके बाद से ये तीनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो एटी एट हो जाएगा यहाँ पर। और फिर मल्टीप्लाई करेंगे आप बारह चक्करों में पहिया जो कितनी दूरी तय करेगा, तो ये पंद्रह, बारह नहीं पंद्रह यहाँ पर दिया है, पंद्रह से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, तो तेरह सौ बीस हो जाएगा ये आपका। तो ये आपका जो है तेरह सौ बीस हो जाएगा। तो ये आपका सी आंसर आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर जो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा। तो ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दिया है, भारत के मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थीं? तो ये जो आपका पूछा गया है मूल संविधान में जो है कितनी अनुसूचियां थी इसमें पूछा गया है। तो ये जो मूल संविधान में जो आठ अनुसूचियां थी और वर्तमान में जो है बारह अनुसूचियां हैं, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं। तो ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दिया है, ये आपका भा-, भारतीय संघ के राज्यों एवं केंद्र शासित क्षेत्रों का उल्लेख किस अनुसूची में जो है किया गया है? तो भारतीय संघ के राज्यों एवं केंद्र शासित क्षेत्रों का उल्लेख जो है किस अनुसूची में किया गया है, तो ये आपको बताना है।
तो ये आपका जो है प्रथम अनुसूची में जो है किया गया है। तो प्रथम अनुसूची में जो संघ और राज्यों के केंद्र शासित के बारे में जो बताया गया है। तो आपका जो है राज्य कितना है वर्तमान में? राज्य 28 है, राज्य जो है 28 है और केंद्र शासित जो है आपका 8 है। तो ये भी क्वेश्चन जो है एनटीपीसी exam में पूछा गया, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा कि 28 राज्य और 8 केंद्र शासित है, केंद्र शासित प्रदेश है। और ये हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दिया है, ये आपका संविधान की दूसरी अनुसूची का संबंध किससे है? तो आपको बताना है जो है संविधान की जो है दूसरी अनुसूची का संबंध किससे है। तो दूसरी अनुसूची का संबंध जो वेतन वेतन भत्ते और पेंशन से है। तो वेतन भत्ते और पेंशन से है ये। और ये हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची में किसका उल्लेख किया गया है? तो ये जो है किसका उल्लेख किया गया है तीसरी अनुसूची में? तो ये जो है शपथ के बारे में बताया गया तीसरी अनुसूची में। और नेक्स्ट ये हम देखते हैं, तो नेक्स्ट ये आपका दिया है संविधान की चौथी अनुसूची में क्या प्रावधान किया गया है? तो संविधान की चौथी अनुसूची में जो है क्या प्रावधान किया गया है ये बताना है। तो ये आपका जो है डी आंसर आपका राइट हो जाएगा। राज्यसभा की में जो है प्रतिनिधित्व के बारे में जो है बताया गया है। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है संविधान की किस अनुसूची में चार राज्यों के जो है अनुसूचित जनजाति का वर्णन किया गया है? तो ये जो है चार राज्यों के जो अनुसूचित जनजाति का वर्णन किया गया है। तो ये क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तो ये जो है आपका जो है छठी अनुसूची में जो किया गया है। तो ये आपका जो है सी आंसर आपका राइट हो जाएगा। छठी अनुसूची में जो है चार राज्यों के ये जो है चार जो है राज्यों की अनुसूचित जनजाति का जो वर्णन किया गया है। तो ये चार राज्य कौन कौन सा है? तो ये जो आपका असम एक हो जाएगा और ये एक आपका जो है मेघालय हो जाएगा, एक मेघालय हो जाएगा आपका, और ये त्रिपुरा हो जाएगा, त्रिपुरा हो जाएगा, और एक आपका जो है मिजोरम हो जाएगा। तो ये आपका मिजोरम हो जाएगा। तो असम हो जाएगा, मेघालय हो जाएगा, और ये त्रिपुरा हो जाएगा, और ये मिजोरम हो जाएगा। तो ये जो है छठवीं अनुसूची में जो है चार राज्य जो है असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम है। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है संविधान की किस अनुसूची में केंद्र एवं राज्यों के बीच शक्तियों के बंटवारे का उल्लेख है? तो केंद्र एवं राज्यों के बीच जो शक्तियों के बंटवारे का उल्लेख जो किस आर्टिकल में है?
तो ये जो है सतवीं अनुसूची में है। तो ये आपका ए आंसर आपका क्या हो जाएगा, राज, ये जो है राइट हो जाएगा। यानी कि जो है ये सतवीं अनुसूची में जो है संघ, राज्य और समवर्ती सूची के बारे में बताया गया है। तो ये तीन प्रकार की सूची है, ये संघ सूची है और राज्य सूची है और ये आपका राज्य सूची है और ये आपका जो है समवर्ती सूची है। तो ये आपका जो है समवर्ती सूची है। तो सतवीं अनुसूची में जो है संघ, राज्य और समवर्ती सूची के बारे में बताया गया है। तो संघ और राज्य जो है समवर्ती सूची पर जो है कानून को बना सकता है, इसमें मतलब इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्तमान में कितनी मानक भाषाएं हैं? तो ये जो है कितनी मानक भाषाएं हैं तो वर्तमान में पूछा गया तो वर्तमान में आपकी 22 भाषाएं हैं। अगर जो मूल संविधान में पूछे तो मूल संविधान में आपका जो है 14 भाषा था। कभी कभार पूछ लेता कि मूल संविधान, मूल मतलब पहले से मतलब कितनी भाषाएं थी, तो 14 थी। और वर्तमान में जो है इसमें जो है कितनी भाषाएं हैं, 22 भाषाएं हैं। और ये जो आपका दिया है इक्कीसवें संविधान संशोधन द्वारा जो है 1967 में जो है सिंधी भाषा को जोड़ा गया था। तो ये जो इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1967 में जो है सिंधी भाषा को जोड़ा गया था। और ये हम नेक्स्ट को देखते हैं। तो नेक्स्ट ये आपका दिया है ये आपका तो इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है 1967 में जो है सिंधी भाषा को जोड़ा गया था। और ये जो सेवेंटी वनवा संविधान संशोधन के द्वारा जो है 1992 में जो है कोंकणी भाषा, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली को जो है तीन भाषा को जोड़ा गया था। ये जो है सेवेंटी वनवा संविधान संशोधन में। और सेवन नाइन्टी टू संविधान संशोधन ये जो है 2003 में हुआ था। और इसमें जो है संथाली, मैथिली, बोडो, डोगरी को चार मतलब भाषाओं को जोड़ा गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, संविधान में दल बदल विरोधी कानून दसवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी? तो ये जो है दल बदल को जो है किस संविधान के संशोधन के द्वारा जो है जोड़ा गया था? तो ये आपका जो है बावनवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है दल बदल को जो है जोड़ा गया था। तो ये आपका जो है राइट हो जाएगा। और छियालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो शिक्षा का अधिकार जो है जोड़ा गया था, इक्कीस ए को जो है जोड़ा गया था। ये आपका इसका आंसर आप कमेंट में बता सकते हैं आता है तो।